Salman Khan क्यों बार बार होते हैं ट्रेंड? क्यों सलमान की हर तस्वीर का कनेक्शन मूवी से जोड़ा जाता है? इस वीडियो में आपको बताएंगे ऐसी ही डिटेल। एक भी दिन ऐसा नहीं जाता जब salman khan का जिक्र नहीं होता। हालांकि ऐसा होता है उनके क्रेज की बदौलत। माना जाता है कि करीब 50 देशों में salman khan के करोड़ों चाहने वाले हैं और ये फैंस हर दिन सलमान से जुड़ी कोई न कोई बात जानने में दिलचस्पी रखते हैं, फिर चाहे उनकी पर्सनल लाइफ हो या मूवीज के गॉसिप। यही वजह है कि salman khan ट्रेंड में बने रहते हैं। दूसरा फैक्ट ये भी बताया जाता है कि हर फील्ड में उनके चाहने वाले हैं। मीडिया इंडस्ट्री से लेकर फिल्म इंडस्ट्री तक और सेलेब से लेकर बड़ी-बड़ी हस्तियों तक सब salman khan के कद के मुरीद हैं, इसीलिए उन्हें पॉपुलैरिटी मिलती है और इसमें आम आदमी से लेकर इंटरनेशनल लेवल के टॉप क्लास के लोग भी होते हैं। salman khan जब भी किसी एक्टर के साथ तस्वीर खिंचवाते हैं या किसी नए लुक में नजर आते हैं तो उसका मतलब सलमान की अगली फिल्म से जोड़ा जाने लगता है। ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि salman khan उस दौरान शूटिंग से ब्रेक ले चुके होते हैं या फिर उनकी अगली शूटिंग की टाइमिंग फिक्स होने वाली होती है। खास बात यह है कि सलमान खुद किसी एक्टर या हीरोइन से कई सालों बाद मिलते हैं और इसीलिए उनकी फिल्म को लेकर कयास लगाए जाने लगते हैं। salman khan जितने पॉपुलर होते जा रहे हैं उतना ही उनसे जलन करने वाले भी बढ़ते जा रहे हैं और ये ऐसा अक्सर तभी होता है जब किसी स्टार की फैन फॉलोइंग कई गुना बढ़ जाती है। ये फैन फॉलोइंग सिर्फ आम पब्लिक नहीं बल्कि इनमें बड़े-बड़े स्टार्स भी शामिल होते हैं। शाहरुख खान और Ram Charan ने जब से सलमान की तारीफ की तब से उनका कद दुनिया के कई मंचों पर बढ़ गया और इसी कारण उनसे पुरानी दुश्मनी निकालकर लोग खुद को फेमस करना चाहते हैं। salman khan ऐसे स्टार हैं जो देसीपन के लिए जाने जाते हैं और उनका यही अंदाज हर वर्ग के लोगों को पसंद आता है। इनमें पढ़े लिखे लोग भी होते हैं, आम इंसान भी होते हैं और हर उम्र के खास लोग भी होते हैं। ये खुद से salman khan को रिलेट करते हैं। salman khan भी अपनी तरफ से इसमें कोई कमी नहीं रहने देते और ये न सिर्फ फिल्मों में दिखता है बल्कि रियल लाइफ में भी सलमान वैसा ही दिखाते हैं। किसी तरह का उनकी तरफ से बनावटीपन नहीं होता। सलमान मुंह पर ही अच्छे और बुरे का फर्क बताते हैं। दोस्तों, आपके हिसाब से salman khan को 10 में से कितने नंबर मिलने चाहिए और क्या उन्हें ग्लोबल स्टार माना जा सकता है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।